नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों यहां से मिलने वाला डीप एनालिसिस और बेस्ट प्रेडिक्शन जिसकी दम पर आप ज़्यादा से ज़्यादा विनिंग कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं स्कॉटलैंड और जिम्बाब्वे के बीच दूसरे t20 मुकाबले के बारे में। दोस्तों जो पहले t20 मुकाबले को हमने कवर किया था, उम्मीद है आपको वहां से काफ़ी अच्छी विनिंग हुई है, क्योंकि पूरा मैच दोस्तों हमारे प्रेडिक्शन के आधार पर चला। दोस्तों कह सकते हैं वहां पर आपको head to head to head और ग्रैंड लीग में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। दोस्तों हर मैच की तरह इस मैच में भी हम आपके लिए दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। दोस्तों फ्री गिव अवे का मतलब दोस्तों हमारे द्वारा पूछे गए दो क्वेश्चंस का आपको सही सही आंसर देना है और सीधे दस हज़ार रुपये आपके खाते में प्राइज़ मनी के रूप में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर लें। दोस्तों ऐसे ही फ्री गिव अवे हम हर मैच में आपके लिए ल-, आ-, लेकर आते रहते हैं। और दोस्तों आने वाले ipl यानी 2021 का जो ipl अब 19 सितंबर से होने वाला है, उसमें ये प्राइज़ मनी हमने बीस हज़ार कर दी है, यानी दस हज़ार रुपये से बढ़ाकर ये प्राइज़ मनी हमने आपके लिए बीस हज़ार रुपये तक कर दी है। तो बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपिंग के बारे में। दोनों ही टीमों के बीच ये मुकाबला खेला जाना है, सेकंड t20 का मुकाबला है। दोस्तों यदि बात करें अपन पिच रिपोर्ट के बारे में तो यहाँ पर शुरुआत में फास्ट बॉलर्स को काफ़ी मदद मिल रही है। पिछला मुकाबला यदि आपने ध्यान से देखा हो तो दोस्तों उसमें दोनों ही टीमों के ओपनर कुछ ख-, कोई भी खास नहीं कर पाए। दोस्तों स्कॉटलैंड के 3 विकेट बहुत जल्दी गिर चुके थे शुरुआत में, वहीं जिम्बाब्वे के 2 विकेट काफ़ी जल्दी शुरुआत में गिर चुके थे। यानी कि दोस्तों जो मध्य क्रम के बल्लेबाज हैं वो यहाँ पर काफ़ी अच्छे रन बना रहे हैं। तो दोस्तों पिछला मुकाबला देखा था उसमें 140 रन बने थे पहली इनिंग में। दोस्तों यही एवरेज स्कोर इस पिच का भी था और दोस्तों 140 से 45 रन आज के मुकाबले में भी बनने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें यदि अपन विकेट कीपर की शुरुआत यहाँ पर करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों ब्रेंडन टेलर को हम टीम में नहीं लेंगे क्योंकि इन्होंने संन्यास ले लिया है। और दोस्तों इनके संन्यास के बाद ही जिम्बाब्वे का जो बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों वो थोड़ा चरमरा गया है और यही कारण रहा कि जिम्बाब्वे पहला मुकाबला दोस्तों हार गया था। इसके बाद दोस्तों टीम में दिखाई देना है सबसे एक्सपीरियंस्ड प्लेयर अभी तक के दोस्तों वो है चकावा। चकावा को आप टीम में ज़रूर खिलाने वाले हैं क्योंकि दोस्तों तीसरे नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं और पिछले मुकाबले में 26 रन इनके बल्ले से निकले थे। दोस्तों वैसे तो ये बल्लेबाज का भी ताबड़तोड़ बैटिंग करता है, लेकिन पिछले मुकाबले में ये पारी जिम्मेदारी भरी पारी थी, यानी कि दोस्तों टीम में खड़े होने के लिए, पिच पर खड़े होने के लिए ये काफ़ी शानदार प्लेयर हमें पहले मैच में खेलता हुआ दिखाई दिया था। वहीं अगर बात करें दोस्तों एम क्रॉस के बारे में तो ये छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं और पिछले मुकाबले में दोस्तों चौदह रन इनके बल्ले से निकले थे। दोस्तों आप ये बिल्कुल ना सोचिएगा कि छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं तो इसको टीम में लिया जाए या नहीं लिया जाए, क्योंकि दोस्तों जैसा कि हमने बताया शुरुआत में बॉलर्स को फ़ायदा मिलेगा तो वहाँ पर दोस्तों एक या दो विकेट काफ़ी जल्दी गिरने वाले हैं, यानी आप कह सकते हैं छठवें नंबर का ये बल्लेबाज एक तरह से चौथे नंबर का बल्लेबाज बन जाएगा, तो आप इन्हें टीम में रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों बात करें अभी के लिए तो आप हेड टू हेड टीम में चकाबा को टीम में रखने वाले हैं और ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में आप ट्राई करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें बैटिंग की, तो बैटिंग की बात करने से पहले दोस्तों हम आपसे दो क्वेश्चन जो हमारे दस हज़ार रुपये के लिए रहते हैं वो हम आपसे अब पूछ लेते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन ये है कि पहला विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है। दोस्तों काफ़ी आंसर, काफ़ी शानदार आसान आंसर ये आपके लिए होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जैसा हमने पिछले प्रेडिक्शन में बताया और इस प्रेडिक्शन में एक बार फिर आपको बता रहे हैं कि पहला विकेट काफ़ी जल्दी गिरने वाला है। दोस्तों पहले और दूसरे ओवर में पहला विकेट यहाँ पर गिर जाएगा, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक यही है कि पहली इनिंग का पहला विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है। और दोस्तों दूसरी, दूसरा क्वेश्चन ये है कि सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है। दोस्तों जैसा कि हमने प्रेडिक्शन में एक बार फिर बताया आपको 140 से लेकर 145 रन का टारगेट यहाँ पर मिलने वाला है। दोस्तों काफ़ी आसान दोनों क्वेश्चन है, आप आंसर आसानी से दे सकते हैं। दोस्तों किस तरह से आंसर देना है और दोस्तों क्या सावधानियां रखना है इसको हम आगे आपको बताने वाले हैं। दोस्तों बात करें यदि अपन स्कॉटलैंड यानी बैटिंग और बैटिंग डिपार्टमेंट की अभी हम बात कर रहे हैं दोस्तों, स्कॉटलैंड का ये कप्तान यानी बात करें दोस्तों के कोइट्जर के बारे में तो ओपन करने टीम के लिए आता है। जैसा कि हमने बताया टीम के लिए ओपन करने वाले बल्लेबाज अभी सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं और दोस्तों इनके बल्ले से मात्र दो ही रन पिछले मुकाबले में निकले थे। हालांकि दोस्तों बल्लेबाज काफ़ी अच्छा है, पिछले पाँच मुकाबलों में से एक मुकाबले में 95 और एक मुकाबले में 135 रन ये बना चुका है। यदि आप ग्रैंड लीग में रिस्क लेना चाहते हैं तो दोस्तों निश्चित तौर पर आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन टीम में रख दें, क्योंकि दोस्तों ओपन करते हैं और अगर थोड़ी देर पिच पर ये खड़े रहे या अपने आप को दोस्तों संघर्ष द्वारा पारी को थोड़ा लंबा लेकर गए तो निश्चित तौर पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बोनस पॉइंट ये दिलाने वाले हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों जिम्बाब्वे के ए इरविन के बारे में, दोस्तों लगभग छियानवे परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया हुआ है। और दोस्तों बात करें पिछले मुकाबले में भी काफ़ी शानदार ये रहे थे और दोस्तों ये हेड टू हेड टीम और ग्रैंड लीग में आप निश्चित ट्राई जरूर करें। और दोस्तों पिछले पाँच t20 मुकाबलों के बारे में बात करें तो पांचों मुकाबलों में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ जो पिछले पांच मुकाबले खेले थे, यानी एक t20 का और दोस्तों दो वनडे फिर दो t20 के मुकाबले खेले थे, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनका वहां पर भी देखने को मिला था। और इसके बाद दोस्तों जो स्कॉटलैंड के एक और बल्लेबाज आते हैं, आप इनको बिल्कुल ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि इनके रिकॉर्ड भी अच्छे नहीं हैं। और दोस्तों बात करें तो पाँचवें नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं। और दोस्तों छः रन पिछले मुकाबले में बनाए थे, हालांकि इस सीरीज़ से पहले भी इन्होंने दोस्तों तेईस, सात, जीरो, चौदह और नौ ही रन टीम के लिए बनाए हैं, यानी स्कोर इनके बल्ले से अभी तक देखने को नहीं मिला है। वहीं अगर बात करें दोस्तों स्कॉटलैंड के अगले बल्लेबाज जॉर्ज मुंशी के बारे में, दोस्तों टीम के लिए ये ओपन करने आते हैं, लेकिन पिछले मुकाबले में इनके बल्ले से एक ही रन निकला था और दोस्तों उससे पहले इनके बल्ले से जीरो रन निकले थे। और उससे पहले यदि बात करें दोस्तों 59 रन इन्होंने t20 पारी खेली थी, इससे पहले उनचालीस, एक सौ आठ रन ये रन इनके ओडीआई में आए थे। और दोस्तों अब बात करें अगले बल्लेबाज एम शुम्बा के बारे में, दोस्तों जिम्बाब्वे का शानदार ये प्लेयर है और दोस्तों हम इन्हें टीम में रखने वाले हैं। दोस्तों बात करें तो ये पाँचवें नंबर का बल्लेबाज है। दोस्तों पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने 45 रन पिछले मुकाबले में बनाए थे और दोस्तों इससे पहले भी काफ़ी अच्छी पारियां ये खेल चुके हैं, यानी इनका फॉर्म दोस्तों पिछली पारी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं और उससे पहले के स्कोर भी इनके अच्छे हैं, तो आप इन्हें हेड टू हेड टीम में भी निश्चित तौर पर ज़रूर रखें। दोस्तों इसके बाद एक और बल्लेबाज की हम बात कर रहे हैं जिसका नाम है टी मरुमानी। दोस्तों टीम के लिए ये ओपन करने आए हैं। ब्रेंडम मैकुल, ब्रेंडम टेलर के बाद दोस्तों टीम के लिए ये ओपन कर रहे हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग तीन परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, तो आप ग्रैंड लीग में आप इन्हें निश्चित तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि दोस्तों टीम के लिए ये ओपन कर रहे हैं। पिछले मुकाबले में हालांकि तीन रन बनाए थे, लेकिन दोस्तों जब आप हम ये तब कह रहे हैं जब आप कम से कम चार टीम ग्रैंड लीग की यहाँ से आप बना रहे हैं। और दोस्तों इसके बाद स्कॉटलैंड का ओ हैरिस के बारे में बात करें तो दोस्तों पिछले मुकाबले में तीसरे नंबर पर भी बैटिंग करने आए थे। हालांकि जो हमने कहा ओपनर्स चल नहीं रहे हैं तो पाँच रन इन्होंने बनाए थे। हालांकि दोस्तों ये ओवर भी फेंकते हैं, तो एक विकेट इन्होंने दो ओवर फेंक कर यहाँ पर टीम के लिए निकाल कर दिया था। तो हेड टू हेड टीम में ये आपके लिए काफ़ी शानदार चॉइस रहने वाले हैं। और दोस्तों अब बात करें यदि हम ऑलराउंडर्स के बारे में, तो दोस्तों उससे पहले हम आपको सावधानियां और पे आंसर देने के फॉर्मेट को हम समझा देते हैं। दोस्तों सावधानियां यही हैं, नॉर्मल सावधानियां हैं। पहली ये कि दोस्तों आपको एक वीडियो में आंसर से संबंधित एक ही कमेंट करना है और दोस्तों सावधानी नंबर दो, जो आपने कमेंट कर दिया है दोस्तों उसी को किसी प्रकार से एडिट नहीं करना है बाद में दोस्तों, क्योंकि एडिट आप करते हैं तो उसमें लिखा आ जाता है कि ये वीडियो, ये कमेंट आपने एडिट किया हुआ है, इसलिए दोस्तों ये मान्य नहीं होगा। और तीसरी सावधानी ये दोस्तों कि मैच के स्टार्ट होने से पहले आपको कमेंट कर कर जाना है। दोस्तों रही बात फॉर्मेट की, तो दोस्तों हर बार की तरह हमारा फॉर्मेट बिल्कुल सेम है। आपको लिखना है Fantasy Winning 11 यानी हमारे youtube चैनल का नाम दोस्तों, यानी मैच का नाम, मैच से संबंधित जानकारी यानी SCO vs Zimbabwe यहाँ पर लिखना है, यानी स्कॉटलैंड वर्सेस जिम्बाब्वे। इसके बाद नंबर एक डालना है और आपको ओवर लिख देना है और इसके बाद नंबर दो डालना है, आपको टारगेट लिख देना है। ये फॉर्मेट हमारा दोस्तों जिस जिस जो ऐसा कैसा फॉर्मेट लिखेगा उसी को दस हज़ार रुपये पेमेंट मिलेगा। और दोस्तों बात करें ऑलराउंडर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको पहला नाम, बड़ा नाम दिख रहा है दोस्तों सीन विलियम्स के बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं। चौरासी परसेंट लोगों ने इन्हें लिया है। दोस्तों अच्छी बात यह है कि ये अभी हाल ही की कंडीशंस के हिसाब से चौथे नंबर पर उतर रहे हैं, तो ये स्कोर भी कर कर हमको देने वाले हैं। पिछले मुकाबले में अट्ठाईस रन इनके बल्ले से निकले थे, हालांकि इन्होंने बॉलिंग की थी, दो ओवर फेंके थे, कोई विकेट इनको नहीं मिला है। दोस्तों बात करें तो काफ़ी शानदार ये बल्लेबाज है और पिछले मुकाबलों में भी दोस्तों दो मुकाबले छोड़ दें, यानी पिछले मुकाबले इस सीरीज का पिछले मुकाबले के बाद दो मुकाबले और छोड़ दें तो उससे पहले थर्टी थ्री, थर्टी नाइन और फोर्टी टू रन इनके बल्ले से निकल कर आए हैं। दोस्तों इसके साथ ही इन्हीं तीनों मुकाबलों में दो विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं, यानी दोस्तों ये बल्लेबाजी से ज़्यादा योगदान कर रहे हैं और बॉलिंग से उतना योगदान नहीं कर रहे हैं। आप इन्हें ग्रैंड लीग और हेड टू हेड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद का बाद बात करें स्कॉटलैंड के आर वेरिंगटन के बारे में, लगभग छियानवे परसेंट लोगों ने सिलेक्ट किया है। दोस्तों इसका बहुत बड़ा कारण ये है कि ये बल्लेबाज भी चौथे नंबर पर बैटिंग करने आए, यानी मध्य क्रम का ये बल्लेबाज दोस्तों पिछले मुकाबले में वन मैन आर्मी शो इनका रहा था। बयासी रन टीम के लिए इन्होंने बनाए थे और दोस्तों उससे पहले भी इनके बल्ले से काफ़ी अच्छी पारियां निकली हैं। हालांकि पिछले मुकाबले में बयासी रन बनाने के बाद इन्होंने बॉलिंग नहीं की, लेकिन इससे पहले ये बॉलिंग ज़रूर करते हैं। हो सकता है दोस्तों बयासी रन बनाने के बाद काफ़ी लंबा पिच पर टिके हैं, तो दोस्तों थकावट के कारण इन्होंने अपने ओवर ना फेंके हों। दोस्तों इसके बाद यदि बात करें एस शरीफ के बारे में, दोस्तों बैटिंग ऑर्डर में हमें सबसे पहले बात करें तो दोस्तों आठवें नंबर पर ये बैटिंग करने आते हैं। दोस्तों आठवें नंबर पर बैटिंग करने आते हैं और दोस्तों यही नहीं कि इसी मैच में आए हैं, इससे पहले भी दोस्तों सातवें और आठवें नंबर पर ही ये बैटिंग करते हैं। लेकिन ऑलराउंडर्स के दोस्तों सेक्शन में इनको दिया हुआ है। बात करें पिछले मुकाबले में 9 ही रन बनाए थे, लेकिन जो आपको यहाँ पर 160 का जो आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं दोस्तों, वो काफ़ी शानदार बॉलिंग इन्होंने की थी। दोस्तों 4 विकेट लेने में सफल रहे थे और दोस्तों यही वो बॉलर था जिसने स्कॉटलैंड के ओपनर यानी दोस्तों दोनों ही ओपनर की बात करें अपन दोस्तों, मुंशी और कैप्टन को दो इन्होंने आउट करके दोस्तों स्कॉटलैंड की कमर तोड़ दी थी और 4 विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए थे। तो आप इन्हें यदि आप ले रहे हैं निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें हेड टू हेड में कैप्टन ना बनाएं, क्योंकि दोस्तों बैटिंग आती नहीं और बॉलिंग हर बार दोस्तों इनकी चलती नहीं है। पिछले मैच में इन्होंने 4 विकेट लिए, लेकिन दोस्तों उससे पहले बात करें तो 0 विकेट थे, उससे पहले 1, उससे पहले 0, 0 और 1, यानी दोस्तों इसी मुकाबले में इन्हें विकेट मिले हैं। आप टीम में ज़रूर इनको रख सकते हैं। वहीं अगर बात करें जिम्बाब्वे के अगले ऑलराउंडर आर आर बुर्ल के बारे में, छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं। दोस्तों एक विकेट एक रन इनके बल्ले से निकला था, हालांकि कोई विकेट पिछले मुकाबले में नहीं निकला, 3 ओवर इनके द्वारा फेंके गए थे। और दोस्तों आप इनको टीम में रख सकते हैं, लेकिन दोस्तों इतने कोई खास प्लेयर है नहीं, तो आप अगर खिला रहे हैं तो ग्रांड लीग में इन्हें आप ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। दोस्तों बात करें एम लीग्स के बारे में, 9% लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया हुआ है। और दोस्तों इसके बाद दोस्तों इन्हें टीम में ना रखें। इससे बात करें अपन मदा मदावीरा के बारे में, दोस्तों काफ़ी शानदार ये ऑलराउंडर है, ओपन टीम के लिए करता है। और दोस्तों जिम्बाब्वे की टीम है, एक्सपीरियंस टीम है। यदि दोस्तों संभल कर ये खेलती है तो निश्चित ही है ग्रांड लीग टीम के लिए ये हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा दिलाने वाले हैं। उसके साथ ही ये दोस्तों ओवर भी फेंकते हैं। और बात करें लगभग लगभग एवरेज विकेट दोस्तों एक विकेट निकाल कर टीम के लिए देते हैं, हालांकि पिछले मैच में इन्हें कोई विकेट नहीं मिला था। दोस्तों अब बात करें यदि बॉलिंग डिपार्टमेंट के बारे में, तो यहाँ पर आपको एक नाम दिखाई दे रहा होगा, 80% का प्लेयर है ये, ए इवामसन का नाम है। दोस्तों पूरा स्पेल टीम के लिए इन्होंने फेंक कर दिया था, यानी 4 ओवर फेंके थे, एक विकेट निकाल कर दिया था। और दोस्तों इससे पहले वाले मुकाबले में बात करें ना दोस्तों, नीदरलैंड के खिलाफ इन्होंने 5 विकेट निकाले थे, उससे पहले 1, उससे पहले 2, उससे पहले 0, उससे पहले 3, यानी काफ़ी शानदार लगातार विकेट टेकर ये टीम के लिए रहे हैं। दोस्तों इसके बाद यदि बात करें अपन चतारा के बारे में, दोस्तों राइट आर्म फास्ट बॉलर है ये है, 80% लोगों ने सेलेक्ट किया है। पिछले मुकाबले में 4 ओवर अपने फेंके थे। दोस्तों मुजर जो इनका मुजर मुजर हानि है, मुजरवानी दोस्तों जो बॉलर है ना, वो इस, इस सीरीज में नहीं खेल रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदारी चतारा के ऊपर आ जाती है। और दोस्तों उसका उनने यहाँ पर अच्छे बखूबी से निभाया दोस्तों, और चतारा ने क्या चतारा ने 2 विकेट निकालकर टीम के लिए दिए थे। निश्चित ही दोस्तों काफ़ी अच्छा ये बॉलर है, आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई जरूर कर सकते हैं, क्योंकि टीम इनसे 2 ओवर शुरुआत में और 2 ओवर डेथ ओवर में जरूर करवाने वाली है। इसके बाद दोस्तों एम वाइट का नाम आता है, लगभग 29% लोगों ने सिलेक्ट किया है।
पिछले मुकाबले में दो विकेट इन्होंने निकालकर टीम के लिए दिए थे। दोस्तों माफ़ करें, एक विकेट निकालकर टीम के लिए दिया था, दो ओवर ही इन्होंने फेंके थे। और दोस्तों उससे पहले भी दोस्तों इनका एक विकेट और दो विकेट नॉर्मल इनके रहते हैं एवरेज, लेकिन दोस्तों पर मैच में ये विकेट निकाल कर नहीं देते हैं। दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में। इसके बाद दोस्तों बात करें जिम्बाब्वे के एल जोंगवे के बारे में। दोस्तों ये बॉलर चार ओवर फेंकने के बाद दो विकेट निकाल कर टीम के लिए निकाले थे। और उससे पहले भी दोस्तों लास्ट मुकाबले को छोड़ दें तो उससे पहले एक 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 विकेट लोगों एवरेज निकाल कर टीम के लिए ये देते हैं। इसके बाद दोस्तों मज़ा सा काफ़ी शानदार ये ऑलराउंडर है। दोस्तों बात करें तो slow left arm ortho break है, काफ़ी अच्छा ये बॉलर है, आप इन्हें कैप्टन ट्राई ज़रूर कर सकते हैं ग्रैंड लीग टीम के लिए। और इसके बाद दोस्तों जो नगारा आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों आर नगारा, निश्चित ही आप इन्हें भी टीम में ज़रूर खिलाएं। दोस्तों एक चार ओवर इन्होंने ही फेंके थे, एक विकेट निकाल कर टीम के लिए दिया था। स्लो दोस्तों लेफ्ट आर्म ये फास्ट बॉलर है, निश्चित ही लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हमेशा विकेट निकाल कर टीम के लिए देता है। दोस्तों जैसा कि हमारा पिछला जो प्रेडिक्शन था उसके आधार पर ही दोस्तों काफ़ी अच्छी विनिंग आपको प्राप्त हुई होगी, हमें पूरी उम्मीद है, क्योंकि हमने पिछली बार भी दोस्तों आपको बताया था। और दोस्तों बात करें अब यहाँ पर नौ मुकाबले हो चुके हैं इस पिच पर। नौ मुकाबलों में से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम दोस्तों छः मुकाबले जीत चुकी है और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम अभी तक तीन ही मुकाबले जीती है। यानी टॉस जीतकर जो पहले बल्लेबाजी करने वाला है आप उसको प्रेफरेंस ज़्यादा दे सकते हैं। दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, उसके लिए आप हमें लाइक ज़रूर दे दें। दोस्तों कमेंट्स आप साथ में करते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।